प्लानेट भुजपूरी आप सभी लोग देख रहे हैं भुजपूरी सिनेमा में मेरा पदारपन हुआ कैसे मैं पहले से एक सपना देखता था क्योंकि एक मैं ऐसे परिवार से विलांग करता हूँ जिनका बहुत नाम शौरत था तो ऐसी मैं सोचता था कि चोथी पीड़े में मैं जमिदार परिवार से विलांग करता हूँ मेरे दादेजी का बहुत नाम था तो मैं भी हाई स्कुल में जबी admission लिया तब से ही सोचने लगा कि अपने दादा जी जैसा मेरे को नाम पैदा करना है उनके जैसा बनना है उनके जैसा रुदबा लाना है तो मैंने field में market को बहुत सर्च किया कि कौन सा ऐसा काम है कि जिससे इंसान बहुत तेजी से जिसका नाम शुर्खियों में आता है तो सर्च करते करते ये मैसूस हुआ खेल जगत फिर मैं फिल्मी दुनिया के बारे में सोचा फिल्मी दुनिया में आकर के मैंने struggle किया ट्रेणिंग ली बहुत सारे लोग थे दोस्त मेतर कोई लोग मेरे को सहयोग किये कुछ लोग चीट किये सब बहुत सारी यादें हैं जुड़ी हुई लेकिन मैंने अपनी उन महत्वा कांचाओं को छोड़ा नहीं इस फिल्मी दुनिया में अपने आपको stand करने के लिए अपना home production बनाया और खुद की पूझी लगाने के सोच करके कि मैं अपने आपको stand करूँगा तो इसके बारे में यहां करके सब कुछ मैंने search किया अपना home production बनाया ये banner hero by entertainment ये मेरा home production है क्यूंकि अपने आपको establish करने के लिए चैप फिल्मी दुनिया हो राजनितिक दुनिया हो या ब्यावसाइक दुनिया हो anyway कहीं भी है खुद को पूंची लगानी पड़ती है आज का जमाना ये नहीं रहा कि आपको कोई push करके समीन से उठागे आश्मान तक लाए कितना भी अच्छा relation हो ये जो फिल्म complete होकर के सारी जो तयार है आपके सामने इस फिल्म को complete करने में मुझे बहुत सारे ग्यान मिले बहुत अच्छा लगा बहुत सारे टीम के लोगों से मिल करके एक अच्छी चीज मेरे को जानने को मिली और shooting complete करने तक सारे लोगों ने अच्छा सयो किया और इस फिल्म के post production में भी मेरे को बहुत सारी जानकारी मिली कि फिल्म शूटिंग तक ही सिमित नहीं रहती शूटिंग के बाद जब टेबल पे आती है post production में आती है सारा काम यहां होता है और यहां से इतनी सारी जानकारीया मेरे को मिली है कि मुझे बहुत खुशी होती है और आने वाले वक्त में इस फिल्म को complete करके release करके आगे भी फिल्म बनाने अपने ही home production से बनाने की सारी मेरी अपनी planning है हाँ अगर यह film market में आती है और अपने भोजफूरी जगत के जितने भी producers हैं मेरी acting को अगर उनको अच्छा लगता है मुझे choose करते हैं sign करते हैं तो बाहर भी काम करूँगा ऐसा नहीं है लेकिन आगे अपने home production से अपने लिए मैं फिल्में अनुरत बनाता रहूँगा मैंने आपसे पहले ही कहा है कि सारे actor मेरे को काफी support के और मेरी opposite में जो heroine है वो हमारे उत्रप्रदेश की ही रहने वाली है वनारस की इला पांडे जी उनका काफी सहयोग मेरे साथ जुड़ा हुआ है काफी cooperation है और कहीं भी किसी भी scene में उनका कोई हस्तक्षेप नहीं रहा हाँ इस film के लिए मैं दर्शकों से यह कहना चाहूँगा कि ज़्यादा ज़्यादा मेरे इस film को देखें और अपने सारे दोस्त मित इस्त मित्रों को देखने का सलाह दें और अगर अच्छा लगता है तो इसकी शराहना करें और ज़्यादा ज़्यादा लोगों में इसका विस्तार करें नमस्कार आप लोग देख रहे हैं प्लानेट भोजपूरी मैं प्रेम प्रकास जैस्वाल बहुत जबरदस्त फिल्म है बहुत जबरदस्त इसके गाने है इतने प्यारे इसके गाने है उतने जबरदस इसकी कहानी है और इसमें जो मेरा रोल है चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो बहुत अच्छा रोल मैंने किया है और दूर दूर तक मैं सोचा नहीं था कि मैं भी फिल्मों में आऊंगा मैं आडियोंस से ही कहना चाहूंगा जब हमारी फिल्म जंग सियासत के रिलीज हो तो भाई अपने लोकल सिनेमा घरों में आप लोग जाकर जरूर इस फिल्म को देखें